सपनों की इस नगरी में दूर दूर से लोग अपने सपनों को पूरा करने आते हैं। उन सपनों को पूरा करने में हमारा भी रोल है। रोज़ सुबह सबसे पहले उठो और सबसे आखिर में सोने जाओ, ताकि हर मुंबईकर अपनी सपनों की राहों पर बिना रुकावट चलते रहे। हाँ, कभी-कभी ओवरलोड और ओवरटाइम के कारण हमें तकनीकी खराबी ज़रूर होती है, लेकिन चाहे कुछ भी हो जाए हमें वापस तो आना ही है। पहले पहले हमारा रूप थोड़ा अलग था, तब हमारे घर भी कम थे, बट तब भी हम दिखते तो लाजवाब थे। हमारी नकल बॉम्बे की टैक्सी और ऑटो रिक्शा भी करते थे। लेकिन शहर की इस भीड़ भाड़ के परे एक ऐसी जगह है जहां हमने अभी अभी जाना शुरू किया, डहाणू। मुंबई के भीड़ से दूर, प्रकृति की गोद में, जहां हमें सबसे ज़्यादा और तेज़ दौड़ने मिलता है। वैसे सपना तो मेरा भी था कि किसी दिन Virar के आगे जाऊं और जीवदानी माँ के पर्वत के आगे की दुनिया देखूं। हालांकि हमारे सेंट्रल वाले दोस्त कसारा और कोपोली जैसे शांत जगहों पर तो जाते ही हैं, लेकिन हम वेस्टर्न वालों के लिए ये नई बात थी। यहाँ हर स्टेशन के बीच दूरी भी बहुत ज़्यादा है, जिसे हमें लंबे समय तक बिना रुके अपने चक्के भगाने मिलते हैं। मेरा स्पीडोमीटर तो यहाँ कई बार एक सौ दस टच कर लेता है। यहाँ आने पे हम बहुत मचलते हैं। वैतरणा के उस पुराने ब्रिज से जाने मुझे कभी-कभी डर तो लगता है, पर सुनने में आया है कि हमारे लिए वो भी नया बनाया जा रहा है। आखिर में महालक्ष्मी माँ के दर्शन करते करते डहाणू की उस लंबी चिमनी के बाजू से गुजरने का मज़ा ही कुछ और है। हमने डहाणू आना यही कुछ दस साल पहले शुरू किया था। उस दिन यहाँ के लोगों ने हमारा वहाँ जाना मानो एक त्यौहार जैसा मना लिया। हर स्टेशन पे हमारे लिए अलग-अलग तैयारियाँ की थी, कहीं तारपा डांस, कहीं डीजे और क्या कुछ नहीं। कहते हैं कि हमारे वजह से यहाँ के लोगों का मुंबई शहर से जोड़ मजबूत होने वाला था, इसी वजह से हमारे लिए इतना सब कुछ किया जा रहा था। मुंबई के लोग तो हमें प्यार देते ही आए हैं, लेकिन उस दिन के बाद से वो प्यार और हमारी फैन फॉलोइंग दुगनी हो गई। और पता है यहाँ के लोग हमें प्यार से क्या बुलाते हैं? dahanu local. अब यही कुछ दिन पहले उसी dahanu local को, यानी हमें यहाँ आने को दस साल पूरे हुए। कुछ लोगों ने तो हमारे इस दसवें जन्मदिन को मानो एक जश्न सा मना लिया।
जो लोग हमें बेहद प्यार करते हैं और हमारी सर्विस को रिस्पेक्ट करते हैं वो सब वहाँ मौजूद थे। इन्होंने मेरे लिए फूलों और रंगों से भरे कुछ डेकोरेशंस भी बना के लाए थे और कुछ तो मेरे सामने भी बनाए थे। रात को तो हम में से एक पर ट्राई तक करके देखा कि सारे डेकोरेशन सही जा रहे हैं या नहीं। और सुबह डहाणू स्टेशन पर आते ही इन लोगों ने मुझे सजाना स्टार्ट कर दिया। मैं तो जैसे रानी लग रही थी। और तो और इन लोगों ने मेरे जन्मदिन के लिए केक भी लाया था। अब क्या ही बताऊँ मैं, कुछ पल के लिए तो ऐसा ही लगा मानो मैं उनमें से ही एक हूँ। ये चीज़ें मुंबई की भीड़-भाड़ भरी ज़िंदगी में मुझे कभी देखने नहीं मिलती। यहाँ तक कि हमारे सेंट्रल वाले दोस्तों को भी ऐसा बर्ताव शायद ही कभी मिला होगा। ये चीज़ मुझे बहुत प्यारी लगी और इतनी खुशी हुई कि क्या बताऊँ। ये सब मैं मेरे सारे दोस्तों को दिखाऊंगी और बताऊंगी कैसे यहाँ के लोग हमें इतना प्यार और रिस्पेक्ट करते हैं। सुना है रेलवेज हमें यहाँ आने के लिए और नए ट्रैक्स बना रहे हैं। चलो फिर तो हमारा यहाँ आना और भी बढ़ जाएगा। और सुना है उन ऊंची डबल डेकर मालगाड़ियों से और जापान से आने वाले कुछ नई बुलेट ट्रेन्स को भी हम यहीं मिल पाएंगे। बस फिर यहाँ आने पे हमें नए विदेशी दोस्त भी मिल जाएंगे। तब तो हमारे मज़े ही मज़े हैं।